ये है दैनिक प्राताकाल का डिजिटल एडिशन प्राताकाल लाइफ जन संख्या असंतुलन को लेकर दिये गए बयान पर AIMIM के चीफ असुद्दीन ओवैसी ने यूपी के मुख्यमंत्री योगी अधित्यनात पर पलटवार किया है ओवैसी ने कहा कि योगी सिर्फ मुसल्मानों के प्रती खौफ पैदा करने के लिए ऐसे बयान देते हैं उन्होंने कहा कि योगी ने मूल निवासी का जिक्र किया क्या यूपी के मुसल्मान इस देश के मूल निवासी नहीं है अगर मूल निवासी नहीं है तो फिर कौन है द्रवेडियन और आदिवासी यहां के मूल निवासी है योगी और अवैसी दोनों ही इस देश के मूल निवासी नहीं है अवैसी ने मुसल्मानों से जुड़े कुछ आकड़े बता कर योगी के बयान को गलत करार दिया परिवार नियोजन की बात और जनसंख्या इस्तरी करण की बात करते हैं तो हमें इस बात को ध्यान में रखना होगा कि जनसंख्या नियंतन का कारेक्रम सपाउता पुरोक आगे बढ़े लेकिन जनसांगी की असंतुनन किस्तिती भी न पैदा होने पाए ऐसा नहीं कि किसी वर्ग की आवादी बढ़ने की स्पीड उनका प्रिस्द जाटा हो और कुछ जो भूल निवासी हो उन लोगों की आवादी की स्प्रिकरण में हम लोग जागरूपता के मात्यम से इंफोर्समेंट के मात्यम से उसको निर्कित करके जनसंख्या संतुन किस्त कि पहला करें और यहां एक चिंता का विश्य हरें उस देश के लिए जहां पर जनसंख्या संतुन किस्ति पहला होती है और इसलें लोग जनसंख्या स्तीर करण की बात करें तो समान रूप से समाज में प्तेग, चाती, मात, मजब, चेत्र, भाजा, इन सबसे उपर उड़ करने समान गुप से जागुपता के ग्यापक कारेक्टरम को इसके साथ जोड़े जाने की आउसिकता यो उत्तर परदेश के मुख्य मंत्री ने एक शब्त का इस्तेमाल किया मूल निवासी उत्तर परदेश के मुख्य मंत्री को सबसे पहले बहसेती मुख्य मंत्री उनको इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करने की कोई जाज़त नहीं देता ना उनको जरूरत थी क्या मतलब है मूल निवासी का क्या उत्तर परदेश का मुसल्मान मूल निवासी नहीं है और अगर मूल निवासी अगर कोई इस देश में है तो वो है ड्रिवीडियन लोग और आदिवासी लोग नमबर वन ना ओवेसी मूल निवासी है पिर रखना हो यो गिदेश मूल निवासी है फिर उनको ये बताना चाहिए था कि उत्तर परदेश में जो TFR रेट है वो 2015-16 में 2.6 ता जो अब गिरकर 2.3 हो चुका है उनको ये बताना चाहिए था कि भारत में जो मुसल्मानों का TFR रेट है वो कितना है वो गिरा नहीं गिरा नैशनल फैमिली हैल्स सर्वे में बता रहे है गिरा है वो बहुत गिरा है वो वो नहीं बताते और सरिफ डराने का काम भारत में जो TFR रेट है भारत के मुसल्मानों का वो 2.3 है उत्तर परदेश में आप देख लीजिए कि उनका जो TFR रेट उत्तर परदेश में गिरा है वो भी काफी गिरा है उसको बात ही नहीं करते उत्तर परदेश में जो प्राबलम है वो वेस्टेट चिल्रन का है वेस्टेट चिल्रन उत्तर परदेश में आप देख लीजिए 6% से 7.3% हो चुके हैं अरे मुख्यमंत्री बताओ ना के 2.7 था टो टी एफार रेट यूपी में अब गिरकर 2.4 हुआ है और पूरे देश में मुसल्मानों का टी एफार रेट 2.6 से 2.3 हुआ है पूरे देश में सबसे ज्यादा अगर कोई कॉन्टरसेप्टिव इस्टमाल करता है तो मुसल्मान है वो एने फचेस कहता है उस पर भी आप बात नहीं करते और उतर परदेश में पॉपुलेशन स्टेबलाइज होगा डिजाइट फर्टेलिटी रेट 2.026 तक हो चाहेगा मुक्यमंत्री को बोलना चाहिए सब बात ही है वो जानकर भी सिर्फ मुसल्मानों के तालुक से सब्सक्राइब करें और फेस्बुक पर देख रही है तो हमारे पीच को लाइट करना ना भूले